नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिसकस करेंगे कि युरिमैक्स कैपसूल का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, युरिमैक्स कैपसूल को कैसे लेना चाहिए, और युरिमैक्स कैपसूल की वज़से क्या साइड इफेक हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि युरिमेक्स कैपसूल को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। युरिमेक्स एक ब्रैंड नेम है। युरिमेक्स कैपसूल के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन टैमसुलोसिन 0.4 mg होता है। युरिमेक्स कैपसूल अलफा ब्लॉकर ड्रग क्लास की दवा है। जिसका उप्योग पुरुशों में प्रोस्टेट का साइज ज्यादा होने पर किया जाता है। तरह से खाली न कर पाना, पेशाब की धार का कम होना, पेशाब करने में परेशानी या दर्ध होना, पेशाब में खून आना, रुक रुक कर पेशाब आना और पेशाब करने के बाद भी बून बून पेशाब तपकना आदी लक्षन पुरुशों में प्रोस्टेट का साइ बढ़ना एक सामान्य बात है और ज्यादा उम्र के व्यक्तियों में प्रोस्टेट का साइज बढ़ने का जोखिम अधिक होता है। यूरिमैक्स कैपसूल प्रोस्टेट और यूरिन ब्लैडर की मासपेशियों को रिलाक्स करता है जिसकी वजह से प्रोस्टेट के साइज को कम नहीं करता है। यूरिमैक्स कैपसूल केवल प्रोस्टेट और यूरिन ब्लैडर की मासपेशियों को रिलाक्स करता है जिसकी वजह से पुरुषों को पेशाप करने में आसानी हो जाती है। Side effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में URIMAX Capsule की वज़े से कोई side effects नहीं होते हैं. लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में URIMAX Capsule की वज़े से कुछ side effects हो सकते हैं. जैसे सिरदर्ध होना, शरीर में ठकान वसुस्ती होना, चक्कर आना, सिर घूमने का आभास होना, सरदी जुकाम होना, नाक का बंध होना, शरीर में कमजोरी होना, कमर में दर्ध होना, छाती में दर्ध होना, छाती में ज्यादा बलगम बनना, दस्त होना, गले में खराश या दर्ध होना, उल्टी आने का मन होना, आखों में धुंदलापन होना और नींद अधिक आना आधी साइड इफेक्स यूरिमैक्स कैप्सूल की वज़ा से हो सकते हैं। यूरिमैक्स कैप्सूल को खाना खाने के 30 मिनट बाद लेना रेक्मेंडेड होता है। महिलाओं के लिए यूरिमैक्स कैप्सूल का सेवन करना सुरक्षित वर रेक्मेंडेड नहीं है। यूरिमैक्स कैप्सूल का सेवन नहीं करना चाहिए। यूरिमैक्स कैप्सूल को लेते समय किसी व्यक्ति के पेनिस में 5 घंटे से अधिक समय तक इरेक्षन रहता है। या इरेक्षन के दौरान पेनिस के अंदर दर्द रहता है। तो ऐसी स्थिती में डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। क्योंकि अधिक लंबे समय तक पेनिस के अंदर इरेक्षन रहने की वज़ह से पेनाईल तिशू डैमेज हो सकते हैं। जिसकी वज़ह से पेनिस में इरेक्षन का पर्मानिंट लॉस हो सकता है। अगर किसी व्यक्ति को यूरिमैक्स कैप्सूल या इसके किसी भी इंग्रिडेंट जैसे टैम्सुलॉसिन आदी से एलर्जी है। तो ऐसे व्यक्तियों को यूरिमैक्स कैप्सूल का सेवन नहीं करना चाहिए। और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को भी बताना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका यूरिमैक्स कैपसूल से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.